यस, चलिए अब आशीष के बाद आपको मैं सोनू गुप्ता से मिलवाता हूं, जिनका ऑल इंडिया 8 रैंक है और साथ ही साथ बीएचयू में ऑल इंडिया 10th rank है। और सबसे पहले मैं सोनू आपको बधाई देना चाहूंगा कि आपकी ऑल इंडिया 8 रैंक आई nimcet में और इसी तरह से बीएचयू में 10th rank आई। तो ये रैंक आपको ठीक दिवाली के पहले पता चली, तो जिसे बोलते हैं ना असली दिवाली, मुझे लगता है ये आपकी असली दिवाली बन गई।
यस सर, बिल्कुल सर, असली दिवाली से भी और अच्छी मनी है इस बार की दिवाली तो।
हाँ वही तो सोनू देखिए क्या होता है, जब तक कोई बच्चे का रिजल्ट नहीं आता या जब तक कोई अचीवमेंट नहीं होता, हर इंसान नॉर्मल इंसान होता है, पर जैसे ही कुछ रिजल्ट अचीव होता है तो वो एक सेलिब्रिटी बन जाता है। और इनफैक्ट आप तालबेट से हैं तो वहां के चैनलों ने भी आपको न्यूज कवर की, आसपास के एरियो में, रिलेशन में, सब जगह आप एक सेलिब्रिटी बन गए। तो अभी कैसा लगता है, मतलब क्योंकि जब तक हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं हमें ऐसा कभी नहीं लगता कि लोग हमें इतनी वैल्यू देंगे, पर अचानक से एक चेंज आपने फील किया होगा सबके अंदर, आपको लेके आपके को देखने का नजरिए में चेंज आ गया, तो वो कैसा फील होता है?
सर बिल्कुल सर, आप सही कह रहे हैं। मतलब एक ओवरवेलमिंग लगता है कि हर कोई आपको पूछ रहा है, मतलब इससे पहले कभी कोई पूछता नहीं था। इवन मेरे दोस्त भी मुझसे मतलब इतना नहीं पूछते, अरे भाई ऐसा, अरे भाई ऐसा।
<laughs>
लाइक अब मतलब कॉल आते ही रहते हैं, कंटिन्यूअसली कॉल आते हैं। कभी कभी किसी जूनियर्स का जिसको मैं जानता भी नहीं हूँ, वो इम्पीटस ज्वाइन किया हो, वो मेरे को फोन करता है, भैया आपने इतना अच्छा अचीव किया, आप मेरे को टिप्स दीजिए ये। तो मतलब बहुत बहुत अच्छा लगता है, मतलब हाँ कि हमारी कुछ जीरो से वैल्यू हमारी थोड़ी सी 1 हो गई है, जस्ट लाइक बाइनरी।
वही तो अचानक जी, अचानक से हम सेलिब्रिटी बन जाते हैं और वो सब लोगों की नजर में जिनको शायद लगता है कि पता नहीं क्या है, पर वो जो हमसे कई बार जो हमें सलाह दे रहे होते हैं अब वो आपसे सलाह लेने लगते हैं। ये एक सबसे बड़ा चेंज फील करोगे आने वाले समय में।
यस सर, बिल्कुल सर।
तो सोनू, मैं पहले तो बच्चों को आपके जूनियर्स, अपने जो impetus gurukul के जूनियर है, उनको आपकी एक बेसिक जर्नी बताता हूँ। सोनू जो है वो तालबेट से है और इन्होंने भोपाल में रह के ग्रेजुएशन किया और सेकेंड ईयर के बाद इन्होंने इम्पीटस क्लासरूम कोर्स ज्वाइन किया। ये क्लासरूम के रेगुलर स्टूडेंट थे, ड्यू टू कोविड घर चले गए, फिर आखिरी महीने वापस भोपाल आ गए और इन्होंने रेगुलर पढ़ाई के साथ ही nimcet में रैंक अचीव की, बीएचयू में रैंक अचीव की। तो सोनू, मैं चाहूंगा कि आप, कई बच्चे जो फाइनल ईयर में होते हैं वो कई बार ये प्रेशर लेते हैं कि पता नहीं फाइनल के साथ कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, और इस चक्कर में वो कई बार स्टार्ट ही नहीं करते प्रिपरेशन। तो आप इस बारे में क्या कहना चाहोगे?
सर सबसे पहले तो मैं मेरी जो भी रैंक आई है बीएचयू में ऑल इंडिया 10th rank और इसमें nimcet में ऑल इंडिया 8th rank, इस सब के लिए आपका और प्रतीक सर का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और मेरे साथ साथ मेरे पापा का भी, कि उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया।
ओके।
तो सर मेरी जर्नी इम्पीटस से मैं शुरू होती है जब हम लोग सेकेंड ईयर का पेपर दे चुके थे और हम लोगों के मन में था कि अब जैसे थर्ड ईयर आने वाली है तो हमको कुछ तो करना है, मतलब थर्ड ईयर के बाद हम लोग ग्रेजुएट हो जाएंगे तो हमको पता नहीं मतलब सब कैसा होगा। तो हमको लगा कि हाँ अब थर्ड ईयर में प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो फिर ऐसे ही 2-4 दिन निकल गए हमारे। फिर घर में भी बात हुई कि हाँ चलो भाई कुछ तो करना है। तो मेरी और मेरे दोस्त सागर की, जिसकी ऑल इंडिया 42 रैंक है, हमारी बात हुई। हम दोनों ने एक साथ सोचा कि हम लोग impetus gurukul अब ज्वाइन करेंगे। तो 10th of June या जुलाई के टाइम पे हम लोगों ने impetus gurukul ज्वाइन कर लिया और वहीं से हमारी इम्पीटस की जर्नी स्टार्ट। तो शुरुआत में तो सर ऐसा लगा कि मतलब क्या चल रहा है, मतलब सुबह 8 बजे से आओ और रात के 9 बजे तक घर जाओ, मतलब इतनी पढ़ाई। तो हमको शुरुआत में तो बहुत स्ट्रेस लगता था कि इतनी पढ़ाई कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो शुरुआत के 3-4 दिन पहले हफ्ते में तो हम लोग मतलब शाम के 6 होने के साथ साथ ही हम लोग घर चले जाते थे, कम से नहीं होता था इतना पढ़ाई। फिर धीरे धीरे टॉपिक आगे बढ़े, प्रेशर मतलब थोड़ा आया कि हाँ ये टॉपिक हो गया है, इसको भी कवर करना है, अब इसको भी कवर करना है। तो धीरे धीरे मन लगने लगा पढ़ाई में। और आज कभी कभी 6 से 9 बज गए वो हमारे, मतलब सुबह 8 बजे आते थे और 9 बजे ही जाते थे फिक्स। और impetus gurukul के नियम कभी हमको लगे कि हाँ बहुत सख्त नियम है, मतलब उठने नहीं दे रहे हैं सर, ये नहीं करने दे रहा, वो नहीं करने दे रहा। लेकिन आज जब सोचते हैं कि सर अगर वैसे नियम नहीं बनाते तो आज तो हमारी रैंक ही नहीं आती इतनी। तो धीरे धीरे किया। बस एक बात जो सर की मुझे हमेशा से पसंद रही है वो है कंसिस्टेंसी बरकरार रखनी है। कंसिस्टेंसी आप कभी भी तोड़ देंगे सर तो कभी नहीं होगा वो काम। कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है मेंटेन रखने के लिए।
ये बहुत अच्छी बात बोली सोनू आपने। और सोनू क्या हुआ, कुछ बच्चों की बाई चांस ये ड्यू टू कोविड पढ़ाई बहुत डिस्टर्ब हुई और उन्होंने अच्छी पढ़ाई करते हुए भी कोविड के समय पढ़ाई अच्छी नहीं करी और उस वजह से कई बार रैंक में पीछे हो गए। तो मैं ये जानना चाहता हूं कि आप क्योंकि कोविड के समय घर चले गए थे, तो इस 4-5 महीने में आप अपने जूनियर्स को ये बताएं कि क्या आपने प्रिपरेशन की और एक्चुअल में मेंटेन की कि नहीं की कंसिस्टेंसी, क्योंकि सारा खेल इसी बात का है कि हम कितने रेगुलर होकर और कितने डिसिप्लिन में होकर पढ़ाई कर रहे हैं।
यस सर, बिल्कुल सर। कंसिस्टेंसी मैंने कोविड के टाइम पे ही पूरी बरकरार रखी। कभी कभी बीच में होता था कि यार पेपर होगा नहीं होगा, पेपर की डेट आई पहले, पेपर होगा कि नहीं होगा, फिर से लगा के मन में चलो यार पेपर नहीं हो रहा है, छोड़ो पढ़ाई वढ़ाई। तो मैंने भी सर मतलब ऐसा कभी मतलब मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ जुलाई में, तो मैंने कम से कम जुलाई के 20 दिनों के लगभग तो पढ़ाई ही नहीं करी, ना टेस्ट दिए ना कुछ किए। फिर लगा कि अब जब डेट आ गई तो फिर लगा कि हाँ अब तो पढ़ना चाहिए, अब कुछ नहीं हो सकता, अब तो पढ़ना पड़ेगा। तो फिर से सर जीरो से शुरू किया और सीधा 1 तक लेके गए, जस्ट लाइक इन बाइनरी। तो बस सर जर्नी स्टार्ट हुई वहां से। और फिर हम लोगों ने डिसाइड किया, हमारा जैसे ही रिजल्ट आया थर्ड ईयर ग्रेजुएशन का, तो हम लोगों ने डिसाइड किया कि अब तो भोपाल जाके ही करना पड़ेगा, तो हम भोपाल आ गए सर एक महीने के लिए। वहां भी हमको एनवायरनमेंट कम था, ऐसा नहीं कम था एनवायरनमेंट, लेकिन था। तो वहां से हम लोगों ने फिर से अपनी जर्नी स्टार्ट करी एक महीने की और इस मुकाम तक हासिल किया हम लोगों ने।
हाँ, क्योंकि आखिरी आखिरी में सभी लोग नहीं आ पाए ड्यू टू कोविड, इस बार बहुत सारी चीजें डिस्टर्बेंस हुई, पर आप सब लोगों का आखिरी महीने भोपाल आके जो बैठ के पढ़ाई करना रहा वो काफी अच्छा रहा। अब मैं चाहूंगा कि आप अपने जूनियर्स को क्या मैसेज देना चाहोगे कि वो पढ़ाई करते समय और एंट्रेंस के समय किन किन बातों का सबसे ज्यादा ध्यान रखें और क्या एक चीज है जिसको वो कभी ना छोड़े, जैसे टेस्ट पेपर, क्लास, सबके क्या क्या रोल हैं। मैं चाहूंगा आप जूनियर्स को जरूर बताओ, क्योंकि जूनियर्स हमेशा उनको फॉलो करते हैं जो सीनियर्स की अच्छी रैंक आती है, सीनियर्स के जो पढ़ने का तरीका होता है, जो उनका रूटीन होता है, उसको फॉलो करने में हमेशा जूनियर को मजा आता है। तो मैं चाहूंगा कि आप जूनियर को ऐसा मैसेज दें जिससे वो समय रहते हुए अपनी पढ़ाई करें। अच्छा, एक और चीज है जो आपसे मैं पूछना चाहूंगा, अब क्योंकि इस साल के एग्जाम में टाइम कम बचा है, तो कई बच्चों के मन में ये शंका है कि पता नहीं हमारा 6 महीने में कुछ होगा कि नहीं, तो इसमें भी आपका क्या ओपिनियन है वो मैं चाहूंगा कि आप बच्चों को बताओ।
सर जूनियर्स के लिए मेरा सिर्फ एक ही मैसेज है, आप कंसिस्टेंसी बरकरार रखिए, सिलेक्शन होगा। आप कभी भी कोई चीज को स्टार्ट, सबसे बड़ी हमारी ह्यूमंस की जो प्रॉब्लम है वो है कि हम 0 से 1 नहीं हो पाते। हम कोई चीज को स्टार्ट कर देते हैं, 3-4 दिन करते हैं, फिर हमारा मन करता है अरे यार क्या चल रहा है लाइफ में, क्या हो रहा है। हमारे साथ भी हुआ है सर ये, शुरुआत में इम्पीटस जब ज्वाइन किया तो हमें भी यही लगता था सर मतलब क्या चल रहा है जिंदगी में, पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं मतलब। और फिर धीरे धीरे आप करिए, मतलब छोड़िए मत किसी चीज को। अगर आप बीच में ही छोड़ देंगे तो ना तो आप हारे ना जीते, आप किसी काम के नहीं हो जाएंगे।
बिल्कुल सही बात है,
और सर जूनियर्स के लिए तो ये है कि सर जैसा सर बोलते हैं आप लोग बस वैसा ही करिए, आप कोई फालतू की बात मत सोचिए, सर ने जो बोला आप वो करिए बस, आप उस फल की चिंता मत करो, फल अच्छा ही आएगा, बस सर की बात सुनते रहिए रेगुलर, प्रतीक सर की भी और शरद सर की, दोनों की।
गुड। तो सोनू, मेरे हिसाब से जो आपका कहना है वही मेरा मानना है कि लाइफ में डिसिप्लिन, कंसिस्टेंसी, रेगुलरिटी, ये सब बहुत मैटर करता है। और ये देखो आप लोगों ने मैटर किया, जैसे अभी आपने बोला, अभी सागर का भी मैं इंटरव्यू लेने वाला हूँ कि जितने लोगों ने एक्चुअल में रेगुलर पढ़ाई की, आखिरी समय तक हिम्मत नहीं आ रही, उन्होंने अच्छा रिजल्ट दिया। और यही मैसेज मैं जूनियर को बोलना चाहूंगा। और ये दिवाली आपको और आपके परिवार को बहुत अच्छी बनी है, और ऐसे ही आपके जीवन में आगे भी आप बहुत तरक्की करो। और ये अभी स्टार्ट है, और मैं चाहूंगा कि ऐसे ही जीवन में खूब आगे बढ़ो और साथ साथ अपने को तो आगे बढ़ाना है, पर अपने साथ को भी आगे बढ़ाना है। अब आप जिस जगह से आए हो, आपकी ये एक रैंक आपको नहीं पता, पर आपकी छोटी सी जगह पे, तालबेट जैसी जगह पे बहुत चेंज लाने वाली है, और ये चेंज आपको आगे भी बनाए रखना है।
Yes sir.
यस सर, बिल्कुल सर। सर जूनियर्स को क्या है कि कभी कभी ये भी होता है कि कोविड के टाइम पे सर हमारे साथ बहुत हुआ है कि सर सिर्फ मतलब मन नहीं करता था पढ़ने का, तो बस सिर्फ टेस्ट पेपर देते थे 2 घंटे का और उसका एनालिसिस। तो एक ये टेस्ट पेपर एनालिसिस भी बच्चों के लिए बहुत जरूरी है सर। मतलब टेस्ट पेपर एनालिसिस करने से ये पता रहता है कि हम कहाँ गलती कर रहे हैं, कहाँ सही कर रहे हैं।
बिल्कुल सही बात बोली।
मतलब मेरा तो सर <laughs> रिकॉर्ड रहा है कि गलतियां करने में ही मेरा रिकॉर्ड रहा है। मतलब कई पेपर दिया तो हाईएस्ट अटेम्प्ट भी मेरे हैं और हाईएस्ट जो रॉन्ग है वो भी मेरे ही है। ऐसा भी हुआ है मेरे साथ तो।
पर एक चीज में ये सोनू बहुत अच्छी बात बोली कि टेस्ट पेपर से हम बहुत कुछ सीखते हैं, और सबसे बड़ी बात होती है हमें ये एक्सेप्ट करना। जैसे तुम्हारा ये एक्सेप्टेशन कि मेरी टेस्ट में अटेम्प्ट भी हाईएस्ट होते थे, मिस्टेक भी, पर हर मिस्टेक हमें कुछ सिखाती है और वो मिस्टेक जो तुमको सिखाया है उसी का नतीजा है कि आज इतना अच्छा रिजल्ट आया।
यस सर, बिल्कुल।
तो ये बात मैं भी बोलना चाहूंगा सभी जूनियर को कि क्लास और टेस्ट पेपर, और उसमें भी सबसे ज्यादा टेस्ट पेपर एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है और वो कभी भी ना छोड़ें।
और सर मैं तो ये जूनियर से ये भी कहना चाहता हूँ, आप कोई भी क्लास भी ना छोड़ें। भले ही सर मैं मतलब थोड़ा लग सकता है और, लेकिन आपकी क्लास में मैं रहता था तो मैं सुनता भी था और कभी कभी नहीं लगता था कि सर आपकी क्लास मतलब बेनिफिशियरी है मेरे लिए, पर फिर भी मैं अपनी बुक्स लेके वही पढ़ता था, लेकिन सुनता सब कुछ था। मतलब ऐसा नहीं कि सर क्लास ही नहीं अटेंड कर रहा है, क्लास हर एक अटेंड करी है मैंने। मैं प्रतीक सर की, आपकी, सबकी क्लास अटेंड करता हूँ।
बिल्कुल यही मैं हमेशा बोलता हूँ कि क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार कई टॉपिक ऐसे होते हैं जो रिपीट हो रहे हों, कई बार एनालिसिस, पर मैं हमेशा बोलता हूँ कहीं ना कहीं कुछ नया मिलेगा, और फिर भी जब हम बैठ के सुनते हैं तो वो एक डिसिप्लिन आता है।
रिपीट हो रहा है मतलब।
तो चलिए, बहुत अच्छा लगा सोनू, ऐसे ही खूब अच्छे से एंजॉय करो।
यस सर, बिल्कुल sir.
ये अभी आपकी लाइफ का सबसे अच्छा समय है, इसको सेलिब्रेट करो, क्योंकि अभी ये एक स्टार्ट है। अब इसके बाद बहुत लंबी जर्नी है। अभी कॉलेज में भी ऐसे ही अपना परफॉर्मेंस मेंटेन रखना है, क्योंकि आप टॉपर हो, आपको लोग एक उम्मीद की निगाहों से देखेंगे।
Yes sir,
तो कॉलेज में टॉप रखना है, फिर अच्छा प्लेसमेंट लेना है, अच्छे प्लेसमेंट के बाद कंपनी में परफॉर्म करना है, और फिर आगे जो भी लाइफ में हो। पर अब आपसे लोगों के एक्सपेक्टेशन बहुत हाई है और मैं चाहूंगा कि इन एक्सपेक्टेशन पे आप खरे उतरे। ऑल the best, आपके पूरे जीवन में ऐसे ही अच्छे से अचीवमेंट होते रहें। Thank you and all the best.
thank you.
ठीक है,
मैं एक जो लोग जो अभी इन्होंने डिसाइड कर लिया है जिन लोगों ने कि अभी उनको 2021 में मतलब एग्जाम देना है, तो उन लोगों के लिए मेरा एक ही मैसेज है, आप कुछ मत सोचो, आप बस शुरू हो जाओ। आपका 6 महीने में क्या 5 महीने में सिलेक्शन हो जाएगा। बस कंसिस्टेंसी मेंटेन रखिए, कुछ फालतू की बातें मत सोचिए कि नेगेटिविटी बिल्कुल मत फैलाइए। पॉजिटिव आपको इम्पीटस ज्वाइन करते साथ ही आपको पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी दिखेगी आपको। चिंता मत करिए उस बात की, बस आप तो बस करते रहिए। 6 महीने तो बहुत टाइम होता है, 180 डेज और जाने कितने घंटे, और आपको सिर्फ 12 घंटे पढ़ाई करनी है, बहुत होता है ये। मतलब हमको तो लगा कभी कभी 1.5 साल बहुत ज्यादा समय हो गया हमारे लिए पढ़ाई करते करते।
तो 6 महीने भी वो अचीव किया जा सकता है सर।
सोनू ये बहुत अच्छी बात बोली, ये बहुत अच्छी बात बोली सोनू की मैं भी यही बच्चों से बोलता हूँ कि 6 महीने 7 महीने ये सोचने में और 15 दिन कम मत करो, स्टार्ट तो कर दो, स्टार्ट करोगे तो कुछ ना कुछ मिलेगा ही मिलेगा।
सर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही अपनी ये कि सर हम स्टार्ट नहीं कर पाते।
जी
स्टार्ट हो जाए वंस तो सर चढ़ते ही जाएंगे। सक्सेस की पहली सीढ़ी सबसे ज्यादा खतरनाक होती है, वही चढ़ने में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है। वही सक्सेस की पहली आप सीढ़ी चढ़ जाएंगे फिर आपको पूरा रास्ता दिखेगा पूरा। बस पहली स्टेप चढ़ जाइए आप और बाकी तो सब अपने आप होता जाएगा।
बिल्कुल सही, वेरी गुड,
और कंसिस्टेंसी मेंटेन रखिए और किताबों के एक एक क्वेश्चन लगाइए, मतलब एग्जाम्पल ही मत छोड़िए, कुछ मत छोड़िए, आप तो लगाते जाइए बस। तो मतलब पैरेलली लगाइए, ऐसा नहीं कि आपने पहले सोचा कि आरडी सब्जेक्टिव हम कर लेंगे, पहले पूरी वो खत्म हो जाए फिर हम सेल्फ स्कोरर उठाएंगे। नहीं, आप आज जो टॉपिक आज हुआ उसका सब्जेक्टिव से करिए, फिर तुरंत उसके बाद ही सब्जेक्ट सेल्फ स्कोरर पे आइए, तुरंत उसके बाद ही आरडी ऑब्जेक्टिव भी लगाइए। तो ये आप जब पैरेलल लगाएंगे तीनों किताबों को तो आपको लेवल डिफरेंस जो समझ में आता है किताबों का, जैसे सब्जेक्टिव क्लास 12 बेसिस पे होती है उसका लेवल लो रहता है, उससे ऊपर आता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम की सेल्फ स्कोरर, उससे हाई जो जेई के लिए आरडी ऑब्जेक्टिव बनी है। तो आप जब पैरेलली एक एक सीढ़ी चढ़ते जाएंगे ना तो आपको और मजा आएगा क्वेश्चंस करने में। तो मतलब जब हम लोग करते थे तो हमसे आरडी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं बनते थे, लेकिन जब धीरे धीरे हम करते गए करते गए और जब रिवीजन के टाइम पे आया तो हमको वही क्वेश्चंस मतलब इतनी बार कर चुके थे कि हमको वो क्वेश्चंस याद हो गए थे। और मैं सच बताऊं तो सर जो nimcet 2020 था इस साल का सबसे इजी पेपर था ये 13-14 सालों में जब ये nimcet था। तो ये मेरे साथ हुआ कि 10 से 15 क्वेश्चंस जो थे वो प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन थे तो हमने देखते साथ ही उनको सॉल्व कर दिया था, मतलब सॉल्व भी क्या वो तो याद थे, हमने मार दिए बस सॉल्व करके।
सही बात है।
तो आप बस करते रहिए और प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर लगाइए और एक भी पेपर ऐसे मत छोड़िए, वो सबसे जरूरी है आप लोगों के लिए।
देखिए सोनू ने कितना अच्छा मैसेज दिया कि बस स्टार्ट हो जाओ, रुको मत, तो कुछ ना कुछ मिलेगा। चलिए सोनू thank you, खुश रहो। बहुत जल्दी हम लोग सेलिब्रेशन करने वाले हैं भोपाल में, सभी बच्चे आने वाले हैं, आप उसकी तैयारी रखिए और अपने जूनियर से भी मिलोगे और साथ में इस बार अपना सेलिब्रेशन में मैं सीनियर्स को भी बुलाऊंगा, तो अपने साथ उन सीनियर से भी मिलोगे जिनके साथ जाके पढ़ना है।
यस सर,
चलिए all the best,
वो तो और अच्छी बात है sir.
<laughs>
Happy Diwali to you all. सब भले ही मैं late हो गया लेकिन happy Diwali to you all.
thank you, thank you.